अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। फ्रेंड, आज आप देख रहे होंगे कि मैं अपने स्टूडियो के अंदर नहीं हूँ। बेसिकली मैं अपनी Electric Cycle के ऊपर बैठा हुआ हूँ। ये Electric Cycle जो हमने बाहर से इंपोर्ट करवाई थी, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ कि अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बाइक है या Electric Cycle है तो किस तरह से आपने घर में उसे सर्विस करना है, किस तरह से आपने उसे धोना है। तो ये Electric Cycle है, इस तरीके से मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि किस तरह आपने वॉश करना है ताकि वो आपका Electric Cycle है या इलेक्ट्रिक बाइक है वो भी ख़राब ना हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारे पास Electric Cycle है। अगर कैमरामैन दिखाइए, देखें इसकी ये कीज़ है, ये ऑन ऑफ यहाँ से ऑन ऑफ होती है और ये इसकी एक रेस है जिसे थ्रोटल कहा जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर कैमरामैन पीछे जूम करके दिखाए, मैं इसकी रेस दूँ तो ये देखें इसकी अच्छी खासी रफ्तार है। मैंने इसे बाइक के साथ दौड़ाया था और बाइक का जो मीटर था वो 35 से 40 के करीब था और ये उसके साथ साथ जा रही थी। इसकी अच्छी खासी रफ्तार है। ये बाहर से इंपोर्ट करवाई थी। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ कि किस तरह से हम इसे वॉश कर सकते हैं, कौन कौन सी चीज़ों का आपने ख्याल रखना है, कौन सी चीज़ों को आपने पानी नहीं लगाना और किस तरह से आपने वॉश करना है। तो यहाँ पर सिंपल देखें, सबसे पहले आपने वॉश करने के दौरान सबसे पहले आपने जो भी आपके पास इलेक्ट्रिक व्हीकल है, आपकी गाड़ी है या आपकी बाइक है, इलेक्ट्रिक कोई भी व्हीकल है, आपने सबसे पहले जहां से आपने इलेक्ट्रिक व्हीकल परचेज़ किया है उससे आपने ये पूछना है सबसे पहले कि जो आपकी ये मोटर है जिससे ये रन की जाती है, आपकी साइकिल, बाइक या आपका जो भी इलेक्ट्रिक व्हीकल है, क्या वो वाटर प्रूफ है या नहीं। आजकल की जो जदीद आ रही हैं इलेक्ट्रिक बाइक्स आ गई हैं, इलेक्ट्रिक स्कूटीज़ आती हैं, वो आजकल तो वाटर प्रूफ ही हैं। ये देख रहे हैं, तो ये भी इसकी जो मोटर है पीछे वो वाटर प्रूफ है। अब मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि किस तरह से आपने इसे वॉश करना है और कौन-कौन सी ऐसी जगह है जहाँ पर आपने पानी नहीं लगाना। तो ये देखें कितनी इसके हालात ख़राब हुए पड़े हैं। अगर मैं तार को पीछे करूँ थोड़ा सा, यहाँ पर मैं दूसरी तरफ आ जाता हूँ ताकि कैमरा मैन को भी दिक्कत ना हो। ये देख सकते हैं, ये मेरी जो पीछे वाली मोटर है ये वाटर प्रूफ है, इसको मैं ईजीली पानी लगा सकता हूँ। तो ये देखें इसकी डिस्क ब्रेकें भी हैं, अच्छी खासी ये पेट्रोल की हमारी बचत करवाती है। आजकल जो पेट्रोल की प्राइस हुई पड़ी है अच्छी खासी बढ़ी हुई है प्राइसेस, तो ये हमें अच्छा खासा काम देती है। और ये मैं थोड़ा सा घोला हुआ है, यहाँ पर इसमें डिटर्जेंट सर्फ घोला हुआ है जिससे आप कपड़े वगैरह वॉश करते हैं। और उसके साथ मैंने मिक्स किया है जो आप बर्तन धोने वाले आपका सोप होता है या बर्तन धोने वाला साबुन होता है, वो मैंने छोटी छोटी कुचलियाँ करके वो भी इसके अंदर मिक्स किया हुआ है। यहाँ पर देख सकते हैं ये ये वो साबुन है जिससे आप घर में बर्तन वगैरह धोते हैं, ये यूज़ करूँगा। और उसके साथ ये मैं जाली यूज़ करूँगा जो हम पे थोड़ी सी मट्टी ज़्यादा या zang आपके बाइक में लग सकता है, तो ये जाली भी काम आपकी दे सकती है। तो यहाँ पर देखिएगा ये मेरी वाटर प्रूफ है, इसीलिए मैं इसे बेझिझक होके इसे धो रहा हूँ। तो आपने एक दफ़ा जहाँ से भी आपने इलेक्ट्रिक बाइक या व्हीकल जो भी चीज़ परचेज़ की है, आपने एक दफ़ा उसकी पूछ लेनी है कि ये जो मोटर लगी हुई है क्या ये वाटर प्रूफ है, क्या हम इसे धो सकते हैं। तो ये मेरी वाटर प्रूफ है तो मैं इसे अच्छी तरह से यहाँ से साफ़ कर लूँगा।
और जहाँ जहाँ अगर आपके पास बाइक है, इलेक्ट्रिक बाइक आजकल अच्छे खासे मार्केट में आए हुए हैं, लोग यूज़ कर रहे हैं, तो उसके अगर टाइम में zang लगा हुआ है बैक साइड पर या उसके व्हील पर या फ्रंट व्हील पर, तो आप ये सोप यूज़ करके इस तरह जिस तरह ये मैंने बनाया है किया हुआ है, यहाँ पर मैंने सर्फ यूज़ किया है जो कपड़े धोए जाते हैं जिससे, और मैंने साथ सोप यूज़ किया हुआ है, तो आप ये यूज़ कर सकते हैं। इससे आप अपने बाइक का zang भी उतार सकते हैं। तो उस पर भी मैंने डिटेल के अंदर वीडियो बना दी, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस वीडियो को वॉच करने के बाद आप अपने बाइक का ईजिली zang उतार सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसे एक दफ़ा पीछे वाले एरिया साफ़ कर लेता हूँ अच्छी तरह। आपने जिन जिन चीज़ों का ध्यान रखना है वो मैं शेयर करता हूँ आपके साथ आगे जाके। एक दफ़ा मैं जो वाटर प्रूफ है जहाँ पर आपने इजीली धो लेना है, पहले मैं वो वॉश कर लूँ। ये देखिएगा मेरा ये पीछे वाला एरिया कंप्लीट हो चुका। इसी तरह मैं अगर फ्रंट वाले एरिया पे जाऊंगा तो यहाँ पर मैं फ्रंट वाले एरिया में आ चुका हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं कितनी ज़्यादा मट्टी लगी हुई है। बेसिकली ये अच्छा खासा चलती है साइकिल हमारी, अच्छी खासी रफ्तार भी है, हमारे तकरीबन सारे काम ये करती है। घर के जो छोटे मोटे काम किए जाते हैं, ये कभी ये चीज़ ले आओ, कभी ये चीज़ ले आओ, तो हम इसी से ही कर रहे होते हैं। तो इसे भी थोड़ा सा सोप लगा लूँगा, यहाँ पर सर्फ लगा लूँगा जो मैंने बनाया हुआ है। आप इजीली Electric Cycle या बाइक को अपने घर में इजीली वॉश कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली प्रॉब्लम ही नहीं है। काफ़ी ज़्यादा लोग डर जाते हैं कि ख़राब ना हो जाए, कहीं ये ना हो जाए, वो ना हो जाए। अगर आप इस तरह जिस तरह मैं वॉश कर रहा हूँ, अगर आप इस तरह वॉश करेंगे इजीली इलेक्ट्रिक बाइक या आपकी जो भी साइकिल है वो साफ़ हो जाएगी और उसे कुछ भी नहीं होगा। तो मैं ये देखिए इसे भी साफ़ कर लेता हूँ, यहाँ पर भी पानी लगा लेता हूँ। अब आपने किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। ये देखें फ्रंट भी साफ़ हो चुका मेरा व्हील, ओके हो गया। अब अब बात कर लेते हैं कि किन किन चीज़ों का आपने ध्यान रखना है, किन किन चीज़ों के ऊपर आपने पानी नहीं लगाना जिससे आपकी जो है इलेक्ट्रिक बाइक या व्हीकल जो भी आप यूज़ करते हैं वो ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पर देखें जो इसका मेन सर्किट है, जहाँ से ये देखें, मैं अगर बाइक को थोड़ा सा रन करूँ, ये देखें बाइक चल रही है। जो इसका मेन सर्किट है वो बेसिकली यहाँ पर इसका मेन सर्किट है। अगर कैमरामैन जूम करके दिखाई, यहाँ पर यहाँ जो बॉक्स लगा हुआ है इसके अंदर आपका जो मेन सर्किट है जिससे आपकी ये पूरी इलेक्ट्रिक बाइक है जो भी व्हीकल है वो कंट्रोल होता है, जिससे आपकी रेस कंट्रोल होती है, सब कुछ कंट्रोल होता है। तो यहाँ पर मैं आपके साथ शेयर करता चलूँ, आपके भी इसी तरह एक कहीं ना कहीं जगह पर इलेक्ट्रिक बाइक पर या इलेक्ट्रिक किसी भी व्हीकल के अंदर एक सर्किट होगा जिसके ऊपर आपने पानी नहीं लगाना, जिससे क्या होगा अगर उससे पानी लग जाता है सर्किट को तो आपका वो व्हीकल ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पर मेरा बेसिकली ये सर्किट लगा हुआ है जहाँ पर मेरी मोटर और जो मेरी रेस है वो कनेक्ट हुई हुई है, जहाँ पर बैटरी का भी कनेक्शन हुआ हुआ है। तो आपने कोशिश करनी है कि यहाँ पर आपका पानी ना लगे। अब आपने क्या करना है, अब आपने सिंपल यहाँ पर क्या करना है, आपने यहाँ ले लेना एक छोटा सा कपड़ा ले लेना है, उसे वॉश करके आपने यहाँ पर गीले कपड़े से इसे साफ कर लेना है। ये देख सकते हैं हल्का हल्का गीले कपड़े से आपने इसे साफ करके और गीले कपड़े से ही हल्का हल्का आपने इसे साफ कर लेना है। ये देखें अब मैं सिंपल इसे करता हूँ यहाँ से साफ। ये देखें कपड़े को मैं साफ कर लूँगा ताकि जो मैंने अभी भी सर्फ लगाया वो भी उतर जाए।
और एक चीज़ का आपने और ध्यान रखना है, अगर आपके इलेक्ट्रिक बाइक या इलेक्ट्रिक व्हीकल के अंदर एक्सटर्नल बैटरी है जिसे आप बैटरी को रिमूव कर सकते हैं तो आप कोशिश करें कि उस बैटरी को वहां से उतार लें। तो मेरी इसके अंदर बैटरी जो है वो फिक्स लगी हुई है तो मैं उतार नहीं सकता, जिसकी वजह से मुझे इसी तरह से धोना पड़ रहा है। तो अगर आपकी बैटरी अलग हो जाती है तो आप उसे पहले लाजमी से उतार लें, उतार के उसे साइड पर रख लें, फिर आप अपनी साइकिल को या अपने बाइक को साफ़ ईजिली कर सकते हैं। जिस तरह आप बाइक को धोते हुए अपना प्लग उतार लेते हैं, इसी तरह अपनी ये साइकिल में लगी हुई बैटरी को भी साफ़ कर सकते हैं। तो सिंपल यहाँ पर देखें, मैं यहाँ पर गीला कपड़े का यूज़ करूँगा और ये जो इसकी चीज़ें हैं जहाँ पर इसका सर्किट लगा हुआ है उसे साफ़ कर लूँगा। तो आपने भी इसी तरह से कर लेना है। सो फाइनली यहाँ पर देख सकते हैं मैंने गीले कपड़े से भी यहाँ से साफ कर दिया है। अब आपने एक और चीज़ का ध्यान रखना है, उस चीज़ का क्या ध्यान रखना है, यहाँ पर अगर कैमरामैन जूम करे, ये जो इसका थ्रोटल कहा जाता है, जिसे रेस भी कहा जाता है, अगर मैं इसे थोड़ा सा दूर रेस दूँ इसकी, तो यहाँ पर देखें ये जो थ्रोटल है, कोशिश करनी है कि आपने इसके अंदर भी पानी नहीं लेके आना। अगर इसके अंदर पानी चला जाता है तो इसका सेंसर ख़राब हो सकता है। मैं फिर से आपको बता दूं आपने किन चीज़ों का ध्यान रखना है। आपने सबसे पहले अपने इलेक्ट्रिक बाइक या व्हीकल का जो भी सर्किट है, आपने कोशिश करनी है इसके अंदर भी पानी ना जाए। जिस तरह इसका ये सर्किट है जहाँ पर सारा बैटरी इसकी कंट्रोल होती है, जहाँ पर पूरी इलेक्ट्रिक व्हीकल मेरा कंट्रोल होता है। उसके बाद जो इसकी इलेक्ट्रिक बाइक की ये थ्रोटल होता है, जिसे रेस भी कहा जाता है, इसका असल नाम थ्रोटल है। तो इसके अंदर भी कोशिश करनी है आपने पानी नहीं डालना। अगर पानी डालते हैं तो उसके अंदर सेंसर होते हैं जो कि आपका थ्रोटल ख़राब हो सकता है। ये काफ़ी अच्छा खासा कॉस्टली है, हमने हाल ही में इसे परचेज़ किया था, ये हमें पड़ा था चाइना के अंदर तीन एक हज़ार रुपये का ये हमें पड़ चुका था और आया भी तीन या चार हफ्ते के बाद हमें रिसीव हुआ है। तो इसी तरह आपने जो इसकी बैक साइड पर बैटरी होती है, अगर आपकी एक्सटर्नल है तो आपने उतार के उसे रख लेना है। तो आप इन तीन या चार चीज़ों का अगर आप इलेक्ट्रिक बाइक व्हीकल जो भी चीज़ है आपकी, अगर इनका आप ध्यान रख लेते हैं तो मुझे नहीं लगता कि आप अपने घर में आप अपनी साइकिल को, बाइक को इजीली वॉश ना कर पाएँ। तो आप इस तरह से अगर इन चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो आप इजीली घर में आप इसकी सर्विस कर सकते हैं जो भी आपका इलेक्ट्रिक व्हीकल है। उम्मीद करता हूँ आपको पता चल गया होगा कि किस तरह से आपने अपनी इलेक्ट्रिक साइकिल या अपनी इलेक्ट्रिक बाइक को अपना घर में वॉश करना है या सर्विस करना है। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे वीडियो को लाजमी से लाइक कर देना, क्योंकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मैं इसी चैनल पर लाता रहता हूँ। तो मुझे लगा कि ये एक टेक के हवाले से वीडियो बनती है, तो मैंने कहा चलो लोगों को गाइड कर दिया जाए, क्योंकि आजकल ये दौर इसी पर है, इलेक्ट्रिक व्हीकल पर ज़्यादातर आ रहे हैं लोग। तो मैंने सोचा क्यों ना लोगों को गाइड कर लिया जाए कि ये ना हो कि घर में वो सर्विस करें, सर्विस करने के बाद उनको लेने के देने पड़ जाएँ। तो आप इन चार या पांच चीज़ों का अगर ध्यान रख लेते हैं तो मुझे नहीं लगता कि आपकी जो इलेक्ट्रिक बाइक या व्हीकल है अगर आप सर्विस करेंगे तो वो ख़राब हो जाए। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे वीडियो को लाजमी से लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली दफ़ा है चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, सेफ रहें, सिक्योर रहें। मुझे दे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।